कि Euler's formula, देखिए ये जो Euler's formula है ये तभी लगता है जब प्लानर ग्राफ दिया हुआ हो। अगर किसी ग्राफ में क्रॉसओवर हो रहा है ना तो ये Euler's formula नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि हमें रीजन्स की ज़रूरत है और रीजन तब बनता है जब क्रॉसओवर नहीं होता, ठीक है। तो ये Euler's formula हमें क्या बोलता है कि देखिए ये एन जो है ये है नंबर ऑफ वर्टिसेस, ई जो है वो नंबर ऑफ एजेस हैं और आर जो है नंबर ऑफ रीजन्स हैं। तो इसने एक रिलेशनशिप कैलकुलेट किया है यूलर ने कि n minus E plus R is equal to two. तो देखिए एग्जामिनर क्या करता है, एग्जामिनर इसमें से जो है कोई दो चीज़ें दे देगा, या तो ई और आर दे देगा और एन कैलकुलेट करने के लिए बोलेगा, या फिर एन और ई दे देगा और आर कैलकुलेट करने के लिए बोलेगा, ठीक है। तो इन तीन वेरिएबल में से कोई दो दे देगा और तीसरा कैलकुलेट करने के लिए बोलेगा। तो पहले तो आप ये वेरीफाई कर लीजिए कि क्या ये एक प्लानर ग्राफ है या नहीं, और तब आप Euler's formula अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और कई बार क्या होता है, कई बार क्या होता है हमें केवल दो ही चीज़ें दी होती हैं, तो जब दो ही चीज़ें दी हो तो पहले ये वेरीफाई कर लीजिए कि क्या वो प्लानर ग्राफ है, और फिर ये वेरीफाई कीजिए कि क्या उसमें एटलीस्ट थ्री वर्टिसेस हैं, और अगर एटलीस्ट थ्री वर्टिसेस हैं ना उसमें तो फिर ये दो फॉर्मूले लग जाएंगे इसमें। तो मान लीजिए एज निकालने को बोला है और नंबर ऑफ वर्टिसेस दिए हुए हैं और वो ग्राफ प्लानर है और उसमें एटलीस्ट थ्री वर्टिसेस हैं, तो फिर ये पहला फार्मूला यूज़ कर लीजिए। और अगर नंबर ऑफ़ रीजन्स निकालने को बोल रहा है और नंबर ऑफ़ वर्टिसेस दिए हुए हैं तो फिर ये दूसरा फार्मूला यूज़ कर लीजिए आप, ठीक है। तो ये टोटल तीन फार्मूले हैं, ये प्लानर ग्राफ के केस में ये लगते हैं।